Hello students, आ चुका हूं मैं अपने नए वीडियो के साथ और आज का वीडियो लेक्चर आपको ये बताने वाला है कि इस बार का जो इंग्लिश का क्वेश्चन पेपर है वो किस प्रकार से आएगा, क्योंकि इस बार कुछ क्वेश्चन पेपर में बदलाव किया गया है, कुछ मॉडल में इसके बदलाव किया गया है। तो ये वीडियो लेक्चर के माध्यम से आप ये समझ जाएंगे कि क्वेश्चन पेपर आपको किस प्रकार से मिलने वाला है। तो पहले एक model paper मैंने लिया है, फिर जनरल इंस्ट्रक्शन आपके सामने आते हैं कि पंद्रह मिनट आपको क्वेश्चन पढ़ने के लिए निर्धारित है, सभी क्वेश्चन कंपलसरी है पार्ट ए पार्ट बी में, कुल मिला के तीस क्वेश्चन इसमें आने वाले हैं, तो जिसमें पार्ट ए और पार्ट बी दो भाग में डिवाइड किया गया है। और आपको पहली बार बोर्ड परीक्षा में ओ एम आर सीट देखने को मिलेगी। ओ एम आर कैसे भरना है ये भी जल्द एक वीडियो लेक्चर में लेकर आऊंगा, जिसमें ओ एम आर आपको भरने के बारे में पूरी तरह से इंस्ट्रक्शन दूंगा। तो पहले समझ लेते हैं क्वेश्चन क्या करने हैं। तो पार्ट ए शुरू करते हैं। तो पार्ट ए में हमारे सामने आएगा कि पहला क्वेश्चन जो हमें मिलेगा वो अनसीन पैसेज पे डिपेंड मिलेगा। अनसीन पैसेज के तीन क्वेश्चन आपके सामने आएंगे जो कि मल्टीपल चॉइस होंगे, जो इस प्रकार से देखिए, पहला, दूसरा और ये तीसरा। model paper मैं आपको दे रहा हूं जिससे कि माध्यम से आप इनको सॉल्व कर सके। तो अब आप तो क्वेश्चन नंबर चार से क्वेश्चन नंबर आठ तक ग्रामर बेस पे आने वाला है, इसमें आपको ग्रामर से रिलेटेड सब कुछ मिल जाएगा। इसके बाद क्वेश्चन नंबर नौ से क्वेश्चन नंबर दस, ये दो क्वेश्चन आपको मिलेंगे जो कि आपके प्रोज पे आधारित होंगे। प्रोज का एक पैसेज दिया होगा और इसके दो क्वेश्चन आपके सामने आएंगे, इनका भी मल्टीपल चॉइस में ही आएगा। और फिर क्वेश्चन नंबर ग्यारह से क्वेश्चन नंबर तेरह तक आपको उस प्रोज के ही क्वेश्चन मिलेंगे जो कि फिल इन द ब्लैंक्स होंगे। ग्यारह, बारह और तेरह, तीन क्वेश्चन आपको fill in the blanks prose के मिलने वाले हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर चौदह, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ये आपको पोएट्री, पोएट्री का एक स्टेंजा मिलेगा, इसके दो क्वेश्चन आपके आए, सामने आएंगे जिनका आंसर आपको देना रहेगा। फिर आता है क्वेश्चन नंबर सोलह से क्वेश्चन नंबर बीस तक, आप, आपकी जो एक बुक रही होगी फुटप्रिंट विदाउट फीट, उसके क्वेश्चन नंबर सोलह से क्वेश्चन नंबर बीस, ये पांच क्वेश्चन आपको मिलेंगे जिसके मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे। और इसी बीस नंबर, बीस नंबर क्वेश्चन के साथ साथ पार्ट ए खत्म हो जाएगा। और इसके बाद आता है पार्ट बी का पहला क्वेश्चन, पैसेज एक मिलेगा, जिस पैसेज को आप बहुत ध्यान से रीड कर लीजिएगा। और रीड करने के साथ साथ इसके जो आगे क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन आपके सामने आएंगे जिनका आंसर आपको देना रहेगा। ये पार्ट बी का पहला क्वेश्चन टोटल ये सात नंबर का मिलेगा। अब उसके बाद आपके सामने आएगा राइटिंग। राइटिंग में आपको एक लेटर एक एप्लीकेशन, दोनों में से कोई एक ऑप्शन चूज करना रहेगा जो आप लिख सकते हैं। और उसके बाद फिर क्वेश्चन नंबर थ्री, क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको एक रिपोर्ट लिखने को मिलेगी या फिर एक आर्टिकल लिखने को मिलेगा। आर्टिकल एक एस्से ही मान लीजिए कि आर्टिकल मिलेगा एस्से, और जो कि एक फिगर मिलेगा आपके सामने, उस फिगर को देखकर आपके माइंड में जो कुछ भी आएगा उस आर्टिकल के बारे में, वो आर्टिकल आप लिखने की कोशिश कीजिएगा। जल्दी एक वीडियो लेक्चर लेके आऊंगा जिसमें मैं बताऊंगा कि एस्से या आर्टिकल आपको किस प्रकार से लिखना चाहिए जिससे कि आपको परफेक्ट और पूरे नंबर मिल सके। और फिर उसके आगे बढ़ते हैं, ग्रामर पोर्शन आ जाएगा क्वेश्चन नंबर चार से। ग्रामर पोर्शन यानी कि जो आपको डायरेक्ट इनडायरेक्ट करना है, रीऑर्डरिंग करना है, पंक्चुएशन करना है, ट्रांसलेशन करना है, ये ग्रामर पोर्शन क्वेश्चन नंबर चार में मिल जाएगा आपको, जो कि आपका लगभग दस नंबर का क्वेश्चन होगा ग्रामर पोर्शन। और फिर आता है लिटरेचर में। लिटरेचर में पहला क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन आपको मिलेगा छः नंबर का, जिसमें दो क्वेश्चन के आंसर आपको देने होंगे, जो कि तीन तीन नंबर के दोनों क्वेश्चन होंगे। यहाँ पे देखिए विकल्प के साथ आए हुए हैं कि चाहे ये कीजिए चाहे वो कीजिए। उसके बाद फिर एक लॉन्ग क्वेश्चन आएगा जिसका क्वेश्चन नंबर छः में जो चार नंबर का होगा। और उसके बाद फिर क्वेश्चन नंबर सात आपके सामने आता है कि एक इसमें चार लाइन की पोएम लिखनी है और एक पोएम दो पोएम के बीच में डिफरेंस लिखना है। तो चार लाइन की पोएम आप कोई भी दो पोएम याद कर सकते हैं, चार लाइन की लिख सकते हो। क्वेश्चन नंबर आठ, क्वेश्चन नंबर आठ में आपको सेंट्रल आइडिया लिखना है चालीस से पचास शब्द का। सेंट्रल आइडिया क्या होता है? सेंट्रल आइडिया पोएम की थीम होती है। पोएम आप पढ़िए, पहली बार ऐसा आ रहा है कि आपको सेंट्रल आइडिया और पोएम दोनों लिखने को मिलेगा पेपर में। सेंट्रल आइडिया लिखना सीखने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करना होगा, क्योंकि जल्द ही इस वीडियो लेक्चर लेकर आ रहा हूँ जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि पोएम का सेंट्रल आइडिया कैसे लिखा जाएगा, कि एक परफेक्ट सेंट्रल आइडिया बिना याद किए हुए पोएम की थीम समझ के अपने मन से किस प्रकार से सेंट्रल आइडिया आप लिख सकते हैं। ये जल्द ही इसी चैनल पे आपके लिए मैं एक ऐसा वीडियो लेकर आऊँगा इसमें आपको मैं सेंट्रल आइडिया लिखना बताऊंगा। फिर क्वेश्चन नंबर नौ आएगा आपके सामने, फुटप्रिंट विदाउट फीट, यानी जो आपकी तीसरी किताब है जिसमें आपको स्टोरीज पढ़ने को मिलती, उसके क्वेश्चन आपके सामने आएंगे जो कि तीन तीन नंबर के होंगे, तीन जो कि तीन नंबर के होंगे। और दसवां क्वेश्चन जो आएगा आपके सामने उसी किताब से एक लॉन्ग क्वेश्चन को लिखने को आएगा। तो अब सम, ये था आपका पूरा पेपर फॉर्मेट, जिसमें आपको पूरी तरह से ये तैयार कर लेना है कि मेरा कौन-कौन सा क्वेश्चन कैसे कैसे आएगा और क्या तैयारी। इसके लिए आप प्री बोर्ड का एग्जाम दे रहे होंगे, प्री बोर्ड के एग्जाम में आपको पूरी तरह से क्लियर हो गया होगा कि आपके कहाँ कहाँ तैयारी में कमी रह गई है। तो तैयार कीजिए और जल्द ही मैं आपको अपने अगले वीडियो लेक्चर में मिलता हूं। और इसमें देखिए कि पूरा पेपर मैंने आपको रोक रोक के दिखाया है कि जिससे आप क्वेश्चंस को नोट कर सकें और उन क्वेश्चन को फिर से अपनी तैयारी में शामिल कर सकें। तो best of luck for your examination और मिलता हूं अपने अगले वीडियो में।